तो आज की हमारी इस ऑनलाइन क्लास में हम आपके साथ बातचीत करने जा रहे हैं एडवांस कंडीशनल फॉर्मेटिंग। तो कंडीशन फॉर्मेटिंग की टोटल तीन क्लासेस होती है, जिसमें हम दो क्लासेस पे अभी डिस्कस कर रहे हैं, बाकी एक क्लास आफ्टर द फॉर्मूला है। तो कल की क्लास में हमने कंडीशनल फॉर्मेटिंग में बताया कि highlights, top bottoms, data bars, colour scales, icon set का कैसे इस्तेमाल करेंगे। इसके अलावा हमने बोला कि बहुत सारे ऑप्शंस जो कि बाहर नहीं है अंदर है, जैसे कि मोर रूल्स पे। तो मोर रूल्स पे जब आते हैं तो यहाँ आपको between, not between, equal to, not equal to, greater than, less than, greater than equal to and less than equal to का इस्तेमाल हम यहाँ से करेंगे। दिख रहा है आपको? ये इस्तेमाल कैसे करेंगे? जैसे मैंने यहाँ पे नॉट बिटवीन सिलेक्ट कर लिया, यहाँ पे अपने फिगर्स को डालेंगे और यहाँ फॉर्मेट पे क्लिक करके अपनी फॉर्मेटिंग को सेट करेंगे एंड ओके कर देंगे। तो इस नंबर के बिटवीन में जो सिलेक्टेड एरिया में होगा वो हाईलाइट हो जाएगा। ठीक है अमित जी? लेकिन जब इसमें आते हैं तो ये फॉर्मूला किस पे अप्लाई हो रहा है? सेल की वैल्यू पे, मतलब कि नंबर्स पे। बट आपको टेक्स्ट है, जैसे नेम है, सिटी है, ये टेक्स्ट है, तो इस पे अप्लाई करने के लिए आप स्पेसिफिक टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे जहां आपको कंटेनिंग, जैसे मैंने बोल दिया कि भाई दिल्ली होना चाहिए तो न्यू दिल्ली और दिल्ली दोनों हाईलाइट कर देगा। उसी तरह से यहाँ पे आपको कंटेनिंग है, बिगेन विथ है, एंड विथ है, इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। ओके, इसके बाद टेक्स्ट के बाद डेट ऑर्डरिंग जो बाहर पढ़ा था वही है, ब्लैंक्स आपका वही है जो आपने बाहर पढ़ा था। ब्लैंक्स मतलब कि जो ब्लैंक को कर दे, non blank, non blank. Error पे हम एग्जांपल आपको दे सकते हैं। इसके लिए हमें एक छोटा सा डेट data तैयार करना होगा। हमने यहाँ पे एन ए किया और एन ए करने के बाद हमने यहाँ पे अपने data यहाँ पे डाल दिए। यहाँ पे कहीं कहीं पे बहुत सारी जगहों पे एन ए है, मतलब कि एरर है, और कहीं कहीं पे आपके data है। तो कहीं कहीं पे एरर है, कहीं कहीं पे data है। अब मैं इस पूरे को सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद कंडीशनल फॉर्मेटिंग, न्यू रूल्स, में जाते हैं, format cell value, new rule से भी आप जा सकते हैं। एरर्स, अब मैंने क्या किया कि एरर की जो फॉन्ट कलर है उसको ऑटोमेटिक की जगह पे व्हाइट कर दिया। क्या कर दिया? व्हाइट। अब बैकग्राउंड हमारा व्हाइट है और फोरग्राउंड भी व्हाइट है, व्हाइट में व्हाइट दिखेगा नहीं, तो इससे क्या होगा कि जस्ट आपकी वैल्यू दिखेगी, आपके एरर्स नहीं दिखेंगे। दिख रहे हैं? बट एक्चुअल में है, बट दिख नहीं रहे हैं। हालाँकि इसको हटाने के लिए इफ एरर जैसे फॉर्मूला का भी इस्तेमाल किया जाता है, बट यहाँ फिलहाल हमने ये चीजें नहीं की। राइट सर,
जी।
तो डाउट इसमें?
नहीं सर।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा इसमें जो चीजें आती है वो आती है फॉर्मूला, यूज फॉर्मूला। अब यूज फॉर्मूला मतलब ये आप मैं जान लीजिए कि मुझे कलर कहीं, मैं कंडीशन कहीं लगानी है, कलर कहीं और लगानी है। जैसे मैं चाहता हूं कि जनवरी, फरवरी, मार्च, अगर क्वार्टर का data, क्वार्टर का data अगर दस हजार से ऊपर जाता है तो ये तीनों एक कलर से कलर हो जाए। समझ गए? ये तीनों कलर करना है, समझ गए?
जी।
या डेट को कलर करना है, मैं कहीं, मैं कहीं कहना मतलब कि कंडीशन कहीं और लगाते हो, कंडीशन के अंदर कैलकुलेशन नॉर्मल नहीं है, तो उस केस में हम यहाँ जाएँगे न्यू रूल्स, यूज फॉर्मूला, और यहाँ पे अब देखिए एक चीज ध्यान रखिएगा, जब भी हम फॉर्मूला का इस्तेमाल करेंगे आप एक सिंगल सेल सेलेक्ट करेंगे, समझ गए? ये बहुत जरूरी है। फिर मैंने यहाँ पे सम का फॉर्मूला लगाया, सम में हमने जैन से जी, जी तक सेलेक्ट कर लिया और हमने बोला ग्रेटर देन टेन थाउजेंड। लेकिन इसमें प्रॉब्लम है, क्यों प्रॉब्लम है? क्योंकि इसमें डॉलर का साइन लगा है, तो हम रो नंबर के डॉलर को हटा देते क्योंकि हमें हमारा ई से जी तो फिक्स है बट रो फिक्स नहीं है, इसलिए हमने टू के आगे का डॉलर साइन हटा दिया। फिर मैंने इसकी फॉर्मेटिंग जो चाहिए थी हमें, हमने फॉर्मेटिंग कर दी, देन ओके। फिर कलर फॉर्मेट से हमने इसको फॉर्मेट कर दिया और नीचे तक जहां तक data है नीचे तक हमने इसको कर दिया, बट कलर नहीं हुआ
इक्वल्स नहीं था सर।
जी। इक्वल्स था लेकिन इन्वर्टर, हाँ इक्वल्स नहीं लगाया था, इन्वर्टर कॉमा उन्होंने ले लिया। अब मुझे पूरे को चेंज करने की जरूरत नहीं है, अब एक बार चेंज कर दिया सब पे एप्लीकेबल हो गया, हो गया।
समझे? तो इस तरह की किसी भी तरह की कैलकुलेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। कैलकुलेशन तो छोड़िए, आपके पास खुद का कोई फॉर्मूला है उसको भी लगा सकते हैं। जैसे कि यहाँ हमने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि जब हम कोई नंबर पे डुप्लीकेसी लगाते हैं तो डुप्लीकेसी में क्या होता है कि जितना है सारा हाईलाइट हो जाता है। अब तीनों मोबाइल नंबर हाईलाइट हो गया ना सर। मैं चाहता हूं कि नहीं नहीं ये दोनों हाईलाइट हो, जो पहला है ना वो हाईलाइट ना हो। जैसे अगर वन अगर तीन बार आ रहा है, आ रहा है सर, या चार बार आ रहा है, या पांच बार आ रहा है, तो पहले को छोड़ के बाकी जितने भी रिपीटेड वैल्यू है उसको क्या कर दे, हाईलाइट कर दे। ऐसे अगर टू जो है एक बार है, दो बार है, यहाँ पे दो बार, तीन बार है, तो क्या करे ये पहला टू छोड़ दे, बाकी दूसरे दो टू को कर दे। समझ में आया सर? पर करेंगे कैसे? देखिए इसके लिए कंडीशनल फॉर्मेटिंग में कोई रूल्स तो है नहीं, बट हमारे पास काउंट इफ का फॉर्मूला है। अब काउंट इफ का फॉर्मूला में अगर हम पूरे को सिलेक्ट करके इसको सिलेक्ट करते हैं तो कोई फायदा नहीं, क्योंकि यह हर जितने भी नंबर है सबको थ्री ही दिखाएगा। हमें कुछ ऐसा चाहिए, कुछ ऐसा चाहिए जो पहले वाले को वन दिखाए, यहाँ वन दिखाए, यहाँ टू दिखाए और यहाँ थ्री दिखाए। तो उसके लिए हम काउंट इफ ही लगाएंगे, लेकिन थोड़ा सा चेंज करेंगे इसके अंदर। हमने ए टू से ए टू से ए टू लिया, कॉमा ए टू, तीनों वैल्यू सेम कर दिए। ध्यान से देखिएगा सर, यहाँ देखिए ए टू से ए टू कॉमा ए टू, और पहले वाले ए टू को कर देते हैं फ्रीज। अब इसको कॉपी करके नीचे की तरफ करते हैं ड्रैग, ड्रैग कर दिए। तो ये देख रहे हैं जीरो है, जीरो है, जीरो है, जीरो, जैसे वन आ गया, टू आ गया। टू क्यों आया? क्योंकि जब हम पहले वाले को हमने फ्रीज किया, दूसरे वाले को फ्रीज नहीं किया, तो नीचे ए टू से ए थ्री हो गया, ए फोर हो गया, यहाँ देख पा रहे होंगे आप, A five, A six, A seven, A eight, A nine. तो जहां पे फॉर्मूला लग रहा है वो अपने से ऊपर वाली वैल्यू को ही काउंट कर रहा है। बस इसी फॉर्मूला को उठाना है, इसमें कर्सर रखना है, पहले से जो लगी हुई कंडीशनल फॉर्मेटिंग को क्लियर कर देना है, और यहाँ न्यू रूल्स, यूज फॉर्मूला, और यहाँ पे फॉर्मूले को पेश कर देना है इक्वल के साथ, और रिजल्ट देना है कि अगर ग्रेटर देन वन है तो कलर रेड हो जाए या कोई भी कलर हो जाए जो चूज करना चाहते हैं आप। देन ओके. अब फॉर्मूले पेंटर से लीजिए और नीचे की तरफ पेंट कर दीजिए। अब ये वन डाला हमने, यहाँ वन डालेंगे, हाईलाइट हुआ। अब जितने भी वन हुआ हाईलाइट होगा, लेकिन पहला वन हाईलाइट नहीं होगा।
इसी तरह से आगे अगर हम बढ़ते हैं तो यहाँ पे हमारे पास मान लीजिए कि अकाउंट अमाउंट लिखा हुआ है। मैं चाहता हूँ कि अमाउंट को सब कोई नंबर में लिखे, टेक्स्ट में ना लिखे। अब टेक्स्ट में लिखा है कैसे पता चलता है? इज टेक्स्ट से। इज टेक्स्ट का फॉर्मूला लगाएंगे तो ट्रू एंड फॉल्स आता है। अगर ट्रू कब आएगा? जब आपका टेक्स्ट होगा, और कंडीशन फॉर्मेटिंग ट्रू पे ही वर्क करता है। तो हम इस इज टेक्स्ट फॉर्मूले को आप लगा लीजिए, कॉपी कर लीजिए, या फिर डायरेक्ट जाकर उसके अंदर ही लगाइए, आपके ऊपर डिपेंड करता है। न्यू रूल्स, यूज फॉर्मूला, और यहाँ पे हमने सॉरी इक्वल तो दिया नहीं, तो इक्वल पेस्ट कर दिया। और यहाँ पे हम अब इसे ट्रू फॉल्स लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपका कंडीशनल फॉर्मेटिंग ट्रू फॉल्स पे ही वर्क करता है। एंड ओके, कंडीशनल फॉर्मेटिंग को लिया, नीचे तक ड्रैग कर दिया, टेक्स्ट हाईलाइट हो गया। क्या बोल रहे हैं सर? लेकिन, लेकिन अगर मेरे पास जैसे मान मान लीजिए मोबाइल नंबर है मेरे पास, राइट। अब मोबाइल नंबर में ही मैं क्या करना चाहता हूँ कि कोई दस डिजिट से ज़्यादा ना कम हाईलाइट करे, समझ गए? तो यहाँ न्यू रूल्स, यूज फार्मूला, और यहाँ इक्वल लगाएंगे लेन। लेन क्या करता है? बताता है कि टेक्स्ट में कितने लेंथ है, तो आई टू सेलेक्ट कर लिया, is not equal to ten. क्या लग रहा है, सही है ऐसा? देखिए सही तो है, लेकिन छोटी सी प्रॉब्लम होगी। वो ब्लैंक पे अगर लगा के आप छोड़ देंगे तो ब्लैंक को भी हाईलाइट कर देगा। क्यों? क्योंकि ब्लैंक सेल का भी लेन होता है जीरो, और हमने क्या बोला था, नॉट इक्वल टू जीरो, तो ब्लैंक भी तो नॉट इक्वल टू जीरो होता है ना। क्या बोल रहे हैं सर? तो यहां पे मुझे दो कंडीशन लगानी कि पहला कि len not equal to ten but greater than zero होनी चाहिए, तो दोनों कंडीशन रिक्वायर्ड है, होने ही चाहिए। तो यहाँ हम एंड का फॉर्मूला लगाएंगे कि एंड और फिर कॉमा देते हैं और दूसरा लेते हैं len I two is greater than zero. समझे? हट गया सर? अब यहाँ पे कोई भी नंबर अगर मैं टेन डिजिट से कम या ज्यादा डालूंगा तो हाईलाइट करेगा, ब्लैंक तो नहीं करेगा। उसी तरह से मान लीजिए मेरे पास डे है, सैटरडे संडे है, मैं चाहता हूं कि सैटरडे एंड संडे को हाईलाइट करे सिर्फ, तो दो तरीके हैं। पहला तरीका है कि पूरे एरिया को सिलेक्ट कर लें और यहाँ पे आप इक्वल, यहाँ पे आप सैटरडे कर दें, सैटरडे को हाईलाइट कर देगा, कर दिया। फिर वापस इसी के ऊपर इक्वल संडे कर दीजिए। तो कहने का मतलब है कि आप एक एक सेल के ऊपर मल्टीपल कंडीशनल फॉर्मेटिंग लगा सकते हैं। लेकिन तो इक्वल था ना, लेकिन मेरे पास कुछ और कंडीशन हो सकते हैं, तो अगर यहाँ इस केसेस में हम यहाँ और भी लगा सकते हैं एक तरीके से। मल्टीपल कंडीशन है लेकिन रिक्वायर नहीं है, क्योंकि एक सेल में या तो एंड हो सकता है या और हो सकता है, दोनों तो हो नहीं सकते। मतलब कि एक सैटरडे हो सकता है या संडे हो सकता है। और लिख किया, और एक मिनट, इसमें डॉलर लग जा रहा है तो M2 में मैनुअल लिख देता हूँ, M2 equal to Saturday comma again M2 is equal to Sunday. Inverted comma में दिया क्योंकि सैटरडे संडे टेक्स्ट है इसलिए। फॉर्मेटिंग में गए, फॉर्मेटिंग को सेट कर दिया, then okay, then okay, conditional format, यहाँ फॉर्मेट फॉर्मेट पेंटर दिया और हमने इसको पेंट कर दिया। ओके, अब दूसरी चीज होती है क्या हर बार मुझे यही लेना पड़ेगा क्या कंडीशनल फॉर्मेटिंग में फॉर्मूला ही लेना पड़ेगा? तो किस केसेस में नहीं लेना पड़ता है। जैसे एक एग्जांपल मैं आपको दे रहा हूँ, देखिए अब मान लीजिए कि यहाँ पे सर्च, मैं चाहता हूँ कि जो मैं यहाँ बी टू में टाइप करूँ, अगर जहाँ जहाँ मैच करूँ वहाँ हाईलाइट कर दे। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि यहाँ न्यू रूल्स में जाते हैं और इसको मैच करते हैं, क्योंकि इक्वल टू में हमें फिफ्टी लिखने पड़ेंगे ना, जरूरी नहीं है सर। आप इसको सिलेक्ट करें कंडीशनल फॉर्मेटिंग के इक्वल टू में जाए। अब यहाँ पे हम 50 टाइप करें, इसे जरूरी नहीं, हम किसी सेल का रेफरेंस भी दे सकते हैं। हमने बी टू दे दिया ना, अब जहाँ जहाँ 50 है, 40 है, 35 है, 21 है, ठीक है। तो ये थी कंडीशनल फॉर्मेटिंग की एग्जांपल। ऐसे एग्जांपल बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन क्या है ना कि हमने कंडीशनल फॉर्मेटिंग के लिए फॉर्मूला अभी पढ़ा नहीं है। तो फिलहाल मैं कंडीशनल फॉर्मेटिंग को यहाँ पे होल्ड करता हूँ और हम जब फॉर्मूला पढ़ लेंगे तो बाकी चीज़ों पे डिस्कस करेंगे।